नमस्कार साथियों, law order and civil rights YouTube channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। रोज की भांति आज हम 11 march 2019 को साढ़े बारह बजे आपके लिए लेकर आए हुए हैं current affairs, most important current affairs, जो रोज के जानकारी से संबंधित रहता है। और हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं कि किस तरह से आपको जो है नोट्स बनाना है, किस तरह से एग्जामिनेशन की तैयारी करना है और कैसे आप किसी भी एग्ज़ाम में सफलता अर्जित कर सकते हैं। इनका सबसे बढ़िया उपाय है कि आप मॉक टेस्ट डेली के current affairs में आप सम्मिलित होकर खुद स्वयं लाइव चैटिंग के माध्यम से आप अपना आंसर दे सकते हैं। बहुत सारे बच्चे जो हैं इसमें current affairs के माध्यम से सफलता अर्जित कर रहे हैं और हमें जानकारी प्राप्त हो रहा है कि हमको जो है कैसे रोज के अखबार के माध्यम से current affairs को अपडेट करना है और वो भी डेली बेसिस पर, मंथली और डेली बेसिस के आधार पर आप एक नोट्स बनाइए और नोट्स को जो है मजबूत करिए, उसमें जो current affairs को जो है अपडेट करते हुए अपने रिवीजन करते रहें और तैयारी करते रहें। आइए हम जानते हैं आज का पहला प्रश्न है, सत्रहवीं लोकसभा चुनाव कितने सीट्स के लिए होगी? सत्रहवीं सत्रहवीं लोकसभा चुनाव कितने सीट्स के लिए होगी? यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है 545, 542, 543 या 550। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सत्रहवीं लोकसभा चुनाव कितने सीट्स के लिए होगी? ध्यान रखिएगा, मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुनील अरोड़ा ने 10 मार्च को यहाँ पर जो हमने ऑप्शन दिया हुआ है उस लोकसभा के लिए आम चुनाव के तारीखों की घोषणा की। इस घोषणा के अनुसार लोकसभा के लोकसभा के कितने सीटों के लिए चुनाव 11 अप्रैल से 19 मई के बीच सात चरणों में होंगे। पहले चरण के लिए 11 अप्रैल को मत डाले जाएंगे, दूसरे चरण के मतदान 18 अप्रैल को होगी, तीसरे चरण का मतदान 23 अप्रैल को और चौथे चरण का अपमान 23 अप्रैल को, अंतिम पांचवें चरण का 6 मई और छठे चरण का 11 मई को होगा। सातवें और आठवें अंतिम चरण का मतदान 11 मई को होगा। मतों की गणना 23 मई को की जाएगी। तो इसका ऑप्शन है सोलहवीं लोकसभा चुनाव में पाँच सौ तिरालीस सीट्स के लिए चुनाव होंगे। टोटल 545 है। दो सीट जो है एंग्लो इंडियन के लिए नामांकित किया जाता है और अधिकतम 550 लोकसभा की सीट्स की संख्या है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है पाँच सौ तिरालीस है। क्वेश्चन नंबर टू, कितने राज्यों में विधानसभा की चुनाव भी होना है? दो राज्यों की, तीन राज्यों की, चार राज्यों की या पांच राज्यों की? इसका ऑप्शन जल्दी दीजिएगा।
निर्वाचन आयोग ने लोकसभा के चुनाव के साथ ही यहाँ पर कितने राज्यों में विधानसभा चुनाव की भी घोषणा की गई? यहाँ लोकसभा के मतदान के साथ विधानसभा के लिए भी मतदान कराया जाएगा। आपने ऑप्शन डाला होगा चार, चार आंसर सही है। कौन कौन से राज्य है? आंध्र प्रदेश विधानसभा, ओडिशा विधानसभा, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम विधानसभा का चुनाव भी होना है। क्वेश्चन नंबर थ्री, सत्रहवीं लोकसभा में कितने मतदाता वोट देंगे? सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में कितने मतदाता वोट देंगे? सौ करोड़, अंठानवे करोड़, नब्बे करोड़ या एक सौ पच्चीस करोड़? कितने करोड़ यहाँ पर चुनाव में जो है मतदाता जो है वोट दे सकेंगे इस बार? तो हम आपको बता रहे हैं कि चुनाव की घोषणा के साथ ही पूरे देश में आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है। इस चुनाव में करीब 80 करोड़ मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर सकेंगे। पिछले चुनाव की तुलना में आठ दशमलव तीन चार करोड़ नए मतदाता बने हैं, जिसमें से डेढ़ करोड़ 18 से 19 वर्ष के आयु के हैं। सभी मतदान केंद्रों पर ईवीएम के साथ वीवीपैट का इस्तेमाल किया जाएगा। इसका ऑप्शन सी सही है। आइए, हाल ही में किस राज्य ने शराबबंदी का विधेयक पारित किया है? शराबबंदी का विधेयक किस किस राज्य ने शराबबंदी का विधेयक पारित किया है? मणिपुर, असम, गुजरात या मिजोरम? ये ध्यान रखिएगा, जो ऑप्शन हमने दिया हुआ है उस ऑप्शन के मंत्रिमंडल उस उस ऑप्शन के राज्य के मंत्रिमंडल ने राज्य में प्रस्तावित मद्य निषेध विधेयक 2019 को 9 मार्च को मंजूरी दे दी। और हम ऑप्शन बता रहे हैं, इसका सही ऑप्शन है मिजोरम। और मिजोरम के मुख्यमंत्री जोराम थांगा की अध्यक्षता में राजधानी आइजोल में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में इस विधेयक को मंजूरी दी गई। 20 मार्च से शुरू होने वाले बजट सत्र के दौरान इस विधेयक को विधानसभा में पेश किया जाएगा। सत्तारूढ़ बीजो नेशनल फ्रंट पार्टी ने नवंबर 2018 में हुए विधानसभा चुनाव के दौरान वादा किया था कि अगर वह सत्ता में आती है तो वह पूर्ण शराबबंदी लागू करेंगी। ये इसका ऑप्शन जो है सही ऑप्शन है आपका जो है मिजोरम। आइए पांचवा क्वेश्चन जानते हैं। किस देश में रबर स्टाम्प विधायिका का चुनाव पाँच साल में होता है? उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया, कोस्टारिका या स्वीडन? कि कहाँ पर होती है आपको बताना है। ये आपको जो है सही आंसर चुनना है कि आ, किस देश में रबर स्टाम्प विधायिका का चुनाव पाँच साल में होता है। इसका हम ऑप्शन सही दे रहे हैं उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया में 10 मार्च को चुनाव के लिए मतदान हो रहा है। सत्तारूढ़ वर्क्स पार्टी के नेता किम जोंग उन की इस चुनाव में जीत पक्की मानी जा रही है। उत्तर कोरिया में हर पाँच साल में रबर स्टाम्प विधायिका के लिए चुनाव होता है, यहाँ पर जिसे सुप्रीम पीपल्स असेंबली के रूप में जाना जाता है। पिछली बार मतदान निन्यानवे दशमलव नौ सात फीसदी रहा था, जो सौ फीसदी किम जोंग उन के खाते में हो गया था।
ये है आपके जो है सही ऑप्शन उत्तर कोरिया। इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। रबर स्टाम्प विधायिका, जिसको हम सुप्रीम पीपुल्स असेंबली के रूप में जानते हैं, यहाँ पर केवल रबर स्टाम्प विधायिका के रूप में जाना जाता है, इसका कोई रोल नहीं रहता। साथियों आइए जानते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेकर फिफ्टीन तक क्या दिया हुआ है। हम आपको छठवें नंबर प्रश्न में बता रहे हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है, डॉर्नियर 228 विमान की पायलट स्क्वाड्रन लीडर कौन है? यहाँ पर आपको सही आंसर देना है। ऑप्शन दिया हुआ है कमल राय कौर, कमलजीत कौर, साराजीत कौर या इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर डॉर्नियर 228, डॉर्नियर 228 के बारे में आप जानते होंगे। क्या है ये डॉर्नियर दो, दो सौ अट्ठाईस विमान की पायलट स्क्वाड्रन लीडर कौन है? याद रखिएगा इसका सही आंसर कमलजीत कौर है और इसके सह पायलट राखी भंडारी है। ये दोनों याद करना चाहिए आपको जो है। क्वेश्चन नंबर सेवन, नए ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट कहाँ बनेगा? मुंबई में, भोपाल में, ईटानगर में या इंदौर में? नए ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट कहाँ बनेगा? ये आपको जो है सही आंसर देना है। नया ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट जो बनेगा वो ईटानगर में बनेगा। ईटानगर, ईटानगर में बनेगा। इसका सही आंसर सी है। आगरा की कुल लेदर खपत का कितनी फीसदी पाक से आता है? दस फीसदी, बीस फीसदी, तीस फीसदी या पच्चीस फीसदी? आपको सही आंसर चुनना है। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगरा की कुल लेदर खपत का कितनी प्रतिशत हिस्सा पाकिस्तान से आता है? ध्यान रखिएगा, अभी इसके ऊपर जो है बैन लगा दिया गया है पुलवामा आतंकवादी घटना के बाद कि लेदर अब भारत में प्रवेश नहीं कर पाएगा, यानी कि अब आयात नहीं हो पाएगा। तो ध्यान रखिएगा, पच्चीस फीसदी लेदर जो है आगरा में पाकिस्तान से आता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, पाकिस्तान की सर्वोच्च नागरिक सम्मान का नाम क्या है? निशान ए पाकिस्तान, पाक सम्मान, पाक रत्न या इनमें से कोई नहीं। ध्यान रखिएगा, अभी हाल ही में सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman को पाकिस्तान ने अपने देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया हुआ है। उस सम्मान का नाम है निशान ए पाकिस्तान। निशान ए पाकिस्तान से नवाजा गया है सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman को।
अब आइए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। अमेठी में किस देश के साथ आयुध कारखाना खोला गया है? अमेठी में किस देश के साथ आयुध कारखाना खोला गया है? ऑप्शन ए चीन, बी है ऑस्ट्रेलिया, सी है कनाडा, डी है रूस। यहाँ पर आपको दिमाग में रखना है कौन सा आंसर सही हो सकता है। मुझे भी जानकारी नहीं है, आपको जानकारी है तो जल्दी से बता दीजिए। यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये क्वेश्चंस एक बार और सुन लीजिए। अमेठी में, अमेठी में ये उत्तर प्रदेश के अमेठी में इसको जो है खोला जाना है, तो ध्यान रखिएगा इसका सही आंसर रूस के साथ, रूस के साथ इसको खोला जाना है। और ये I S A के ये यहाँ पर आर बी सॉरी ये जो आपका जो रूस है, रूस के साथ में ये आयुध फैक्ट्री खोलने का निर्णय लिया गया है। आइए क्वेश्चन नंबर हम जानते हैं अगले वाला क्वेश्चन जो है क्या है, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, ग्यारह से पंद्रह तक का प्रश्न क्या है और उसका उत्तर क्या हो सकता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, यशवंत राव चव्हाण कौन थे? यशवंत राव चव्हाण कौन थे? वो एक मुख्यमंत्री थे, केंद्रीय गृह मंत्री थे, राज्यपाल थे या वैज्ञानिक थे, क्या थे? आपको सही आंसर चुनना है, आपको सही आंसर चुनना है। यशवंत राव चव्हाण, चव्हाण कौन थे? इसका सही आंसर हम आपको बता रहे हैं, ये महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री थे यशवंत राव चव्हाण। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, रघुराम राजन को किस राष्ट्रीय सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? रघुनाथ राजन को, जो आपको पता होगा पूर्व आरबीआई चेयरमैन थे, किस राष्ट्रीय सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? चव्हाण, आर्थिक, बैंकिंग या शेयर मार्केट, किससे, किससे संबंधित है आप बता सकते हैं। ये रघुराज, रघुराम राजन को जो है यहाँ पर चव्हाण राष्ट्रीय सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। यशवंत राव चव्हाण जो महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री थे, उसके नाम पर राष्ट्रीय सम्मान प्रदान किया जाएगा रघुराम राजन को जो है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं, किसको भौगोलिक संकेत की टेक दिया गया है? मरयूर गुड़, मरयूर शक्कर, मरयूर साड़ी या मरयूर सोना। यहाँ पर भौगोलिक संकेत का टेक दिया जाता है, हर वस्तु को जो है दिया जाता है, बहुत सारे वस्तु ये टेक नाम से जाना जाता है, पूरे वर्ल्ड में फेमस होता है, इसकी मान्यता दी जाती है। तो ध्यान रखिएगा, ये मरयूर गुड़ को दिया दिया गया है जो केरल में है। केरल का जो मरयूर गुड़ जो है, ऐसे भौगोलिक संकेत की टेक दिया जाता है जहां पर वो तो लोकल हो या वहीं पर ही मिलता हो। तो मयूर गुड़ जो है केरल की सबसे फेमस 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 उत्पादन है, जिसको जो है भौगोलिक संकेत की टेक दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्या भौगोलिक संकेत के रूप में विश्वविख्यात है? क्या तिरुपति लड्डू, कागड़ा पेंटिंग, नागपुर का संतरा या सभी? आंसर आपको देना है। क्या भौगोलिक संकेत के रूप में विश्वविख्यात है? तिरुपति के लड्डू, कागड़ा पेंटिंग, नागपुर का संतरा या सभी? इसका सही आंसर याद रखिएगा, तिरुपति लड्डू विश्वविख्यात है, भौगोलिक संकेत टैग के रूप में माना जाता है, कागड़ा पेंटिंग भी माना जाता है, नागपुर की संतरा भी माना जाता है, इसलिए इसका सही ऑप्शन सभी है। अब क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में पुरुष स्त्री में वेतन का अंतर क्या है? 20%, 18%, 17% या 19%? कितना प्रतिशत का अंतर है पुरुष स्त्री के वेतन में? जिन्होंने रिपोर्ट में ये बताया गया है भारत में पुरुष स्त्री में वेतन का अंतर क्या है, तो इसका सही आंसर हम आपको बता रहे हैं डी 19% है, 19% का अंतर है। साथियों, ये थी आपके लिए 15 most important current affairs daily 12:30 बजे लाइव चैटिंग के माध्यम से आप इसका उत्तर देते हैं। साथियों, हमारी प्रयास आपको कैसा लगा? यदि ठीक लगा तो लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ शेयर करना ना भूलें, और हो सके तो यदि आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा टारगेट है 12 मई 2019 को हमारा ये जो चैनल है एक साल कंप्लीट होगा, कम से कम 2 लाख सब्सक्राइबर 12 मई 2019 तक हो जाए। और अभी 1,27,000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं और हमारा टारगेट अभी अप्रैल मई 2 महीना बचा हुआ है। इस 2 महीना में हमें 2 लाख सब्सक्राइबर पूरा करना है और हम सब सेलिब्रेट करने वाले हैं 11-12 मई 2019 को। साथियों, हम आपसे विदाई लेते हैं और शुभकामनाएं देते हैं कि आपको भगवान जो है, खुदा जो है, ये गॉड जो है, आपको हर एग्जाम में सफलता दिलाए और एक सर्वोच्च, सर्वोच्च पद पर विराजमान होकर जो है अपने देश का नाम रोशन करें, अपने घर परिवार का नाम रोशन करें, आप अपने सपनों को पूरा करें। यही शुभकामनाएं देते हैं आप सभी को। आप हमारे इस चैनल के 12:30 बजे के प्रोग्राम में आप ज़रूर उपस्थित होते हैं, इसके लिए आप धन्यवाद के पात्र हैं। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, bye bye, see you again. कल फिर मुलाकात करेंगे। Thank you, thank you.